गुट इबनिंग दोस्तों I am Dr. Gaurav Gupta I am consultant radiation oncologist in Balko Medical Center नायरायपूर दोस्तों आज Facebook like के माध्यम से मैं आभी आप सब लोगों से रूबर हूँ और आज का जो विशा है जो टॉपिक है Radiation Treatment in Cancer Care दोस्तों जैसे आप सभी लोग काफी जाग्रोख है और आप सभी लोग के संग्यान में बात होगी कि Cancer का Diagnosis दीरे-दीरे बढ़ रहा है Diagnosis भी जल्दी हो रहा है उसका incidence भी बढ़ रहा है पर जैसे जैसे ये सारी चीज़े बढ़ रही है उसको ठीक करनी की जो विदिया है उनमें भी advancement हो रहा है उसमें भी उन्नती हो रही है सामानत है तीन तरीकों से Cancer का एलाज किया जाता है Surgery जिसमें Tumor को Excise कर दिया जाता है कीमो थेरपी जिसमें दवाईयां दी जाती है और तीसरा जिसमें आज हम सभी बात करने वाले हैं Radiation Treatment जो की Cancer Treatment का एक बहुत ही प्रमुक्त इस्तम है Talk के बीच में, Discussion के बीच में अगर आपके मन में कोई सवाल आता है You can always write in the comment box दोस्तों, आम भाशा में हम Radiation Treatment को बोलते हैं सिकाई का एलाज, बिजली की सिकाई बट ऐसा इसमें कुछ भी नहीं होता है CT scan की मशीन है, उसमें जो rays निकलती है वो X-rays होती है तो इस मशीन में भी X-rays निकलती है बट मशीन का नाव linear accelerator है तो दोस्तों जैसे जैसे कार काफी सारे Treatments का advancement हुआ है उसी प्रिकास से Radiation Treatment भी दीरे-दीरे क्रमिक विकास हुआ है पहले COVID-60 मशीन होती थी जिसमें Radiation का एलाज हुआ करता था और उसमें काफी बड़े हिस्से में एक Tumor को Treatment करने के लिए शरील के काफी बड़े हिस्से में Treatment होता था उसका दुश्पभाब यह होता था कि काफी सारा normal tissue उस field में आ जाता था उसके side effects जादा होते थे और काफी लंबे समय तक होते थे धीरे-धीरे करके विकास हुआ और linear accelerator आया और उस linear accelerator के साथ साथ नई-नई टेक्नीक साइंस जैसे की IMRT, Intensity Modulated Radiation Treatment, IGRT, Image Guided Radiation Treatment दोस्तों यह बताते हूं मुझे अतियंत हर्ष हो रहा है कि बालको medical center में जो linear accelerator वो true beam है जिसमें सारे प्रकार के advanced radiation techniques से हम radiation treatment deliver कर सकते हैं अब जो मैंने आपको IMRT और IGRT अभी आपको बताया इसका lab क्या है, इसका advantage क्या है दोस्तों सबसे पहले तो यह पूरी तरीके से computerized techniques हैं, इसमें सांचा बनाया जाता है, जिस भी हिस्से का radiation हो रहा होता है, उस patient का particularly patient specific सांचा बनाया जाता है, एक CT scan होता है फिर सांचे के सांथ में, और उस CT scan पे ही पूरा 3D plan डवलप होता है और उस पूरे plan का जो motive होता है, जो देश होता है, कि CT scan में जहां जहां पे बिमारी है, उस हिस्से को पर्याप्त मात्रा में, समुचित मात्रा में radiation की dose पहुँचाई जाए, जिससे की cancer cell उस जगह पे kill हो जाए radiation का जो काम करने का तरीका होता है, उसी जगह पे cancer cell को kill कर देता है और सांथ ही उस 3D plan में आसपास में जितने normal structures हैं, उनको पूरी तरीके से बचाया जाए जिससे की radiation के दौरान होने वाले side effects और उसके बाद में होने वाले side effects काफी मात्रा में cut down हो सके दोस्तो जब भी radiation होता है तो यह OPD setting में होता है, means patient आता है, radiation कराता है वापस चला जाए तो machine पे 15 मिनट के आसपास लगता है सब्ताहे में 5 बार होता है, प्रति दिनी, सब्ताहे में 5 और इस तरीके से लगबग एक से डेड़ में यह radiation treatment चलता है radiation की बात कर रहा है तो लगबग हर cancer में इसके treatment में इसका प्रमुक स्थान है इंडिया में जो की सबसे तीन प्रमुक कैंसर हैं, head and neck cancer, carcinoma breast, carcinoma cervix तीन और treatment में तीनों के इलाज नहीं, radiation treatment एक पिशियस स्थान है और जैसे जैसे अलग-अलग tumor होते हैं तो number of fractions, means कितनी sitting radiation की है, वो number of, कितनी sitting देनी है, वो tumor के हिसाब से decide होती है, scientific studies द्वारा जैसे कि head and neck में लगबत 30 से 35 इलाज होते है, radiation के, carcinoma breast में 16 से 20 इलाज होते है, carcinoma cervix, गरभाश है मुखकर जो cancer होता है, उसमें 25 के लगबत इलाज होते हैं, बट उसमें EBRT के साथ में ब्रीकी therapy भी एड होती है, उसके बारे में हम आगे बात करेंगे तो इस तरही कि से radiation का treatment है, patient आता है, walking, talking अपना treatment लेता है और वापस घर चला जाता है, IMRT और IJRT के एक खासियत और है, radiation के लिए जब patient machine पे लेटता है, तो machine में ऐसी सुविदा होती है कि just seconds before to treatment, patient की position cross check कर सकते हैं, x-ray दवारा या CT scan दवारा, तो ये काफी अत्यांत, आ इसमें सठीकता पे पूरा विशिस ध्यान होता है, और इसमें जो accuracy आती है treatment की, submillimetric accuracy रहती है, तो highly focused, highly conformal, बहुत ही सठीक एलाज, साथ में normal tissue के जो side effects हैं, उसको कम से कम करने की कोशिस की जाती है, दोस्तों, carcinoma cervix, गरभाश या मुक के साथ मैंने breaking therapy की बात करी थी, ये आते हो, मुझी अतंत हर्ष हो रहा है, और साथ में proud feeling भी होती है, कि बालकू medical center में जो radiation department है, अपने आप में complete radiation department है, complete radiation department in sense की जो EBIT की machine है, means जो linear accelerator है, ये टैली therapy है, means दूर से आलाज, टैली therapy, और साथ में हम लोगों के पास में ब्रेकी therapy की भी मशिन है, जिसमें अंदर की स होता है, पास, तो ट्यूमर के पास में radioactive source जाता है, ट्रीट करके वापस machine में जाता है, और ये एक बहुत ही अभिन नंग है, गरभाशे मुख के cancer के अलाज का, गरभाशे कैंसर के अलाज का, soft tissue सार्कोमा के treatment का, तो इस तरीके से दोनों machine मिलाके complete radiation setup है, और पेशेंट को कही और जाने की अवश्यक्तान ही पड़ती, तो जिस तरीके से बाकी दूसरे treatment ने काफी विकास किया है, उसी प्रकार से radiation treatment भी, cancer एलाज में एक बहुत ही आधुनिक एलाज हो चुका है, जिसमें कि अब side effects काफी कम हो चुके हैं, treatment की सटीक ता बहुत जादा बढ़ चुकी है, नए नए टेक्नीक्स आ गई हैं जिसके basis पे radiation का treatment काफी सटीक हो गया है, side effects जिसके कम हो चुके हैं, और इस तरीके से हम सारा treatment इतर पे कर रहे हैं, आपके मन में कुई सवाल है, कुई doubt है, तो I am happy to answer. कर दो दो, कर दो आई हैं, तो I am happy to answer, को कर दो कर दो, क्या दो है आपके मन में आपके हैं, तो I am happy to say